मौन यानि ये नहीं है, कि ये अपना मूँ बंद कर लिया जाए। एक आयाम जो जीवन और मृत्यू से परे है, उसे निशब्द कहा जाता है। ये किया नहीं जा सकता। आप ये बंद सकते हैं। तो आप जितने भी शब्द बोल रही हैं, वही बातें पचास प्रतिशत कम शब्दों के साथ कहने की कोशिश करें। अचानक आप हर चीज की प्रती बहत सचेत हो जाएंगे। हवा की अपनी ही आवाज हैं। पानी की भी। और धरती की भी हैं। और वाकई आकाश की भी हैं। सभी ग्रहूं और नक्षत्रों की अपनी आवाजे हैं। दर्द की आवाज होती हैं, खुशी की आवाजें, दुख की आवाजें, और आनंद की आवाजें होती हैं। हर चीज की एक ध्वनी होती है। इंसानी जीवन में ये बिल्कुल सच है। जीवन और मृत्य। दोनों की ध्वनिया होती हैं। यहां तक की मौन की ध्वनिया होती हैं। तो ध्वनियों का जटिल मेल है। अलग-अलग ध्वनियों से। अलग-अलग मन्शाएं, मजबूरी के और साथ ही, बंधन के विभिन स्तर, और उल्जन की विभिन संभावनाएं पैदा होती हैं। तो फिर, कोई चुप रहना क्यूं चुनता है। मौन जीवन को नकारने का तरीका नहीं है। मौन खुद को कुछ करने से रोकना भी नहीं है। मौन का संभंध, मजबूरी से चेतनता की ओर बढ़ने से है। सभी दुहनियां, मजबूरी के अलग-अलग रूपों और आयामों का ही एक रूप है। जब कोई सचेतन होना चुनता है। और मजबूर करने वाली चीजों से दूर होना चाहता है। तो वो स्वाभावयक रूप से चुप रहना चुनता है। मौन यानि ये नहीं है। कि अपना मूँ या अपने कान बंद कर लिये जाएं। आप मौन में गा सकते हैं। आप मौन में नाच सकते हैं। आप मौन में बोल भी सकते हैं। आप मौन में चिल्ला भी सकते हैं। कोशिश न करें। यानि ये नहीं कि जब सभी चुप हूँ तब चिल्लाना, वो मौन में चिल्लाना नहीं होता क्योंकि द्वनी सतह पर है, मौन बुन्याद है सिर्फ सतह की द्वनी पैदा करती है देखिए, पानी सतह से टकराता है और आवाज आ रही है गहराईव में कोई आवाज नहीं होती जीवन ऐसा ही है सतह पर द्वनियों का एक बहुत ही जटल जाल है द्वनियों का चक्र व्यू है पर मूल में कोई द्वनी नहीं है अंग्रेजी भाज़ा में नू साउंड के लिए कोई शब्द नहीं है हम इसे निशब्द कहते हैं इसका अर्थ है द्वनी बिलकुल ना होना द्वनी का पूर्ण आभाव द्वनी ना हो तो प्रती द्वनी भी नहीं होगी प्रती द्वनी नहीं होगी तो जीवन नहीं होगा जीवन के नहीं होने से स्रिष्टी नहीं होगी स्रिष्टी न होने का अर्थ है, स्रिष्टा भी नहीं होगा तो एक स्थान जो स्रिष्टी और स्रिष्टा से परे है एक आयाम जो जीवन और मृत्यू से परे है उसे निशब्द कहा जाता है ये किया नहीं जा सकता आप ये बन सकते हैं आम तोर पर ये बताने के लिए दो शब्दों का प्रयोग किया जाता है एक है मौन, यानि आप चुपी का अभ्यास कर रही हैं आप चुप नहीं है आप मूँ बंद करके चुप हो गए है ये निशब्द नहीं है मौन यानि चुपी का अभ्यास करना अभ्यास करने का आर्थ है आप खुद वो नहीं है क्या आप जीवन है या आप जीवन का अभ्यास कर रही है मैं पोछ रहा हूँ आप जीवन है या जीवन का अभ्यास कर रही है अभ्यास नहीं, आप जीवन हैं, शायद अभ्यास अच्छा नहीं है, पर आप जीवन हैं इसी तरह मौन का अभ्यास करने और मौन होने में अंतर है मौन का अभ्यास एक नियम की तरह शुरू होता है पर धीरे धीरे मौन का अभ्यास करते हुए आप शायद मौन हो जाएं तीवर गतिविधी में भी कोई चुप हो सकता है पर हमेशा तीवर गतिविधी करना संभव नहीं है तीवर गतिविधी के पल सिर्फ पल होते हैं, कोई भी उन्हें बनाए नहीं रख सकता आप ठक जाएंगे अगर आप इसे बिना कुछ किये पा सकें तब ही ये टिकेगा अगर सिर्फ तीवर गतिविदी से ही ऐसा हो पाए तो ये कभी नहीं टिकेगा गायन के बहुत तीवर और आनंदमे क्षण में कोई व्यक्ति मौन बन सकता है या उसे चक सकता है पर ये कभ तक टिकेगा आपका गला फट जाएगा और आपके पडोसी आपको पीटेंगे संभव है तो मौन होने या बन जाने की इस संभावना का एक अर्थ है स्थिर हो जाना पूरी तरह से स्थिर हो जाना स्थिर्ता कई तरीकों से पाई जा सकती है एक सांप भी स्थिर होता है एक बाग भी शिकार करते हुए स्थिर चौकनना पर बिल्कुल स्थिर ये स्थिर्ता के विभिन आयाम है जिनका काम जीवन चलाना है अगर सांप हिलेगा डुलेगा तुमारा जाएगा अगर शेर स्थिर नहीं रहेगा तो उसे भोजन कभी नहीं मिलेगा ये जीवन चलाने की चीजें हैं हमें जिन्दा रहने के लिए कुछ करना जरूरी है जब इंसान की नजर जिन्दा रहने से परेगी चीज़ पर पढ़ती है तब ही वो स्थिर्ता के बारे में सूचेगा तब वो समझेगा खुद को देखकर वो अपनी मजबूरियों की जटलता देखता है तब समझता है कि इसका एक ही हल है स्थिर होना इस शरीर को और इस मन को स्थिर करने के लिए कुछ कोशिश ज़रूरी है अगर कोई बस आनन्दत है तो वो स्थिर हो जाएगा वरना उसे कदम दर कदम काम करना होगा इस शरीर को बिलकुल स्थिर करने के लिए ज्यादतर लोग एक ही जगा पर शरीर को रोक नहीं पाते वे हमेशा हिलते डुलते रहते हैं All the time and moment As it is said, a man is ill only because he does not know how to be still कहा जाता है कोई अस्वस्थ है बस इसलिए क्योंकि वो अस्थिर है क्योंकि इस्थिरता में आप स्रिष्टी से परे के आयाम से जुड़ जाते हैं उसके संपर्क में आने पर बीमारी जैसा कुछ नहीं होता मेरे यहां बैट बैट अगर शरीर सड़कर गिर जाये तब भी बीमारी नहीं होगी ऐसा इसलिए क्योंकि असल में जब कोई बिल्कुल स्थिर हो जाता है तो वो शरीर को तब ही थाम पाता है जब वो शरीर के तरीके जानता हो तो मैं स्थिर क्यों हो जाओं? क्या मैं अपना शरीर खो दूँगा? वैसे भी आप अपना शरीर खो देंगे जब शरीर को खोने का समय आएगा, यदि आप इसे घरिमाज से छोड़ना चाहते हैं, तो आपको कम से कम थोड़ा स्थिर होना होगा अगर आप अपने शरीर को वैसे ही नीचे रखना चाहते हैं, जैसे इस कपड़े को नीचे रखना, उतने आराम से उसी सुन्दरता के साथ, तो आपको खुद में कुछ स्थिरता लानी होगी, वरना आपको और आपके शरीर को अलग करना होगा, जो एक बदसूरत चीज होग आपका शरीर से जबर्दस्ती अलग किये जाना एक बदसूरत और दर्दनाक काम है, अगर आप इसे नीचे नहीं रख सकते, तो आपकी जीवन में कोई क्रिपा नहीं है, तो अगर आपको क्रिपा पानी है, तो आपकी जीवन में कम से कम कुछ स्थिरता ज़रूरी है, ऐसा तब ही होगा जब आपके जीवन में कुछ मौन होगा, अगर अभी नहीं हो पा रहा, तो कम से कम थोड़ा सा मौन का अभ्यास, एक घंटे में अगर आप अभी 1573 शब्द बोल रहे हैं, कितने शब्द माँ? आप एक मिनिट में कितने शब्द बोलते हैं? 1573 वाकई इतने ज़्यादा? मुझे लगा कि यह असंभव है ठीक है, मुझे आप पर विश्वास है तो आप जितने भी शब्द बोल रहे हैं, वही बातें 50 प्रतिशत कम शब्दों के साथ कहने की कोशिश करें अचानक आप हर चीज के प्रती बेहत सचेत हो जाएंगे फिलहाल मौखिक दस्थ हो रहा है 1573 याने दस्थ, ठीक है? अब अगर आपको आधे शब्दों में वही बातें कहनी हो तो बहुत सचेत रहना होगा, वरना आप नहीं कह पाएंगे बस कोशिश करके देखें कल एक दिन एक घंटे में आम तोर पर आप जितने शब्द बोलते हैं उसे आधह कर दें अपनी गतिविधियां कम न करें, वही बाते कहें लेकिन आधहे शब्दों में पूरी दुनिया कितनी अच्छी हो जाएगी दुनिया अधबोत हो जाएगी अगर कल हर कोई ऐसा करे तो कई शादियां भी बच जाएगी अब्द सनी याएगी назад क्योटका कर दूल जाएगी झाल